नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में फिर से एक बार। मैं हूं आपकी वही अंजलि। मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से 30 नवंबर चंद्र ग्रहण के दिन आपके जीवन में कुछ ऐसे बदलाव, ऐसे बड़े चमत्कार होंगे, कुछ ऐसे बड़े परिवर्तन होंगे जिससे सुनकर आपकी नींद उड़ जाएगी। इस चंद्र ग्रहण पर मां लक्ष्मी की कृपा से गजब का संयोग बनने जा रहा है, जिससे कि आपको अनेक प्रकार की बड़ी-बड़ी खुशखबरियां मिलने वाली है, जिससे आपका जीवन ही बदल जाएगा। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इसके बारे में। तो इसके लिए वीडियो को अंत तक आप पूरा देखिएगा ताकि आपको सही और सटीक जानकारी मिल सके। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। माँ लक्ष्मी को धन की देवी माना जाता है। सनातन धर्म के शास्त्रों पुराणों में भी कहा गया है कि जिसके ऊपर धन की देवी महालक्ष्मी की कृपा हो जाती है तो उसके घर में कभी धन और वैभव की कमी नहीं आती। लेकिन क्या आप इस बात से परिचित भी हैं कि माँ लक्ष्मी का स्वभाव बेहद चंचल माना जाता है? ऐसा कहा जाता है कि माँ लक्ष्मी एक जगह टिककर नहीं बैठ सकती। यही वजह है कि मनुष्य के जीवन में धन से रिलेटेड उतार चढ़ाव आते ही रहते हैं हमेशा। धन की देवी को प्रसन्न करने के लिए तमाम उपाय किए जाते हैं, जिससे खुश होकर महालक्ष्मी व्यक्ति को मालो माल कर देती है। आजकल के समय में इंसान को कई तरह का दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। इसका सबसे पहला कारण है आर्थिक तंगी। इसके अलावा मनुष्य के जीवन में ऐसे उतार चढ़ाव ग्रहों की चाल से लगातार होते ही रहते हैं। इसलिए मनुष्य हमेशा से ही अपने भविष्य को लेकर काफी ज्यादा उत्सुक रहते हैं। इसी क्रम में इस बार चंद्र ग्रहण पर विशेष महासंयोग बनने जा रहा है, जिसमें मां लक्ष्मी आप पर विशेष कृपा बरसाने वाली है। आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि जैसे हमने पहले भी बताया था कि मनुष्य के जीवन में ग्रहों की चाल बहुत ही बड़ा महत्व रखती है। इनकी चाल से सीधा संबंध जो है वो हमारे सामान्य जीवन पर भी पड़ता है। कभी कोई ग्रह किसी राशि के लिए खुशियां लेकर आता है तो कभी दिक्कतों का सामना करना भी पड़ सकता है। और इस महासंयोग से इस बार महालक्ष्मी की तरफ से आपको बहुत ही भारी लाभ प्राप्त होने वाला है।
माना जा रहा है कि ऐसा महासंयोग जीवन में कभी-कभी ही आता है, जिसे महालक्ष्मी स्वयं आप पर अपनी कृपा बरसाने वाली है। मां लक्ष्मी की विशेष कृपा अब आप पर भी होने वाली है। आप लोगों की किस्मत अब मां लक्ष्मी की कृपा से खुलने जा रही है और आपके पास पैसा ही पैसा आने वाला है। आपके जीवन में खुशियां आएंगी, खुशियों से भर जाएगा जीवन। अब आने वाला समय आप लोगों के लिए काफी शुभ संकेत देने वाला है, बहुत ही मंगलमय रहेगा। आने वाले समय में आपको अब बहुत ही बड़ा धन लाभ भी मिलने वाला है। महालक्ष्मी खुद आपके घर आएंगी और आपकी झोली खुशियों के साथ भर कर जाएगी। आप हर कठिनाइयों का सामना कर पाएंगे और अपने जीवन में सफलता भी प्राप्त कर पाएंगे। जैसा चाहोगे वैसा ही पाओगे। आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होता नजर आएगा और आपका जो जीवन है वो बहुत ही खुशमय और आनंद में प्रतीत होगा नजर आएगा आपको। महालक्ष्मी की कृपा से आपकी कुंडली में लक्ष्मी योग का जबरदस्त योग बनने जा रहा है, जिसके कारण आप लोगों के लिए समय अब बहुत ही उत्तम और बढ़िया रहने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आपकी मुलाकात किसी ऐसे व्यक्ति से भी हो सकती है जो आपके जीवन की दशा को ही बदल कर रख दे, यानी कि उससे जो है आपके भविष्य में बहुत ही ज़्यादा फायदा हो सकता है। उस व्यक्ति के कारण आप जो है उम्दा तरक्की कर सकते हैं। आपके जीवन में ऐसा बदलाव आएगा कि आप ऊंचाइयां छू पाएंगे। आपके जीवन में सुख समृद्धि महालक्ष्मी की कृपा से कोई कमी नहीं रहेगी उस चीज में। आपके जीवन में ऐसा बदलाव आएगा कि आपको हर जगह से लाभ ही लाभ मिल पाएगा। साथ ही में खुशियां घर में मौजूद रहेगी, जिसकी वजह से आपके घर में सुख सुविधाएं आती रहेंगी और पैसा भी बढ़ता नजर आएगा। अधिक धन लाभ तो होगा ही और साथ ही में कोई नया काम भी आप शुरू कर सकते हैं इस टाइम में। आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होगा, घर में शांति का माहौल लगातार बना रहेगा। महालक्ष्मी की विशेष कृपा अब आप पर ही रहने वाली है। इसके साथ साथ ही पूर्व में की गई मेहनत की जो फल है वो भी आपको मिलेगा। आपके लिए काफी आनंददायक रहेगा। यानी कि अगर आपने पहले मेहनत की थी उसका जो फल है वो अब आपको काफी हद तक अच्छा मिलेगा। जैसा आपने चाहा था वैसा ही मिलेगा, लेकिन उससे ज्यादा भी मिल सकता है। धन से जुड़ी जो भी प्रॉब्लम चल रही थी वो आपके इस ग्रहण के बाद सारी की सारी खत्म हो जाएंगी। स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत ही बढ़िया और खास रहेगा। आने वाले दिनों में आपके अगर एग्जाम्स आने वाले हैं तो इस ग्रहण का असर आपके एग्जाम पर पड़ेगा। आपके जो एग्जाम है बहुत ही बढ़िया रहेंगे। यकीन मानिए आपको बहुत ही ऊंची सफलता मिल सकती है। और जो भी आप जिस भी चीज़ में आगे बढ़ने की सोच रहे हैं उसमें आपको सफलता अवश्य मिल पाएगी।
बिजनेस से जुड़ी प्रॉब्लम्स तो ठीक होंगी ही, साथ ही साथ में मानसिक पीड़ाएं भी दूर होती नजर आएंगी। बिजनेस में कोई बड़ा मुनाफा मिल सकता है आपको। फैमिली इश्यूज जो हैं, जो काफी देर से चले आ रहे थे, वो भी अब आपके इस साल बहुत ही ठीक हो जाएंगे। आपको अपने अंदर एक नई ऊर्जा, चुस्ती, स्फूर्ति महसूस होगी। आपको मैं ये भी बता दूं कि मंगल की स्थिति आपके लिए भी बेहद शुभ है। अगर आप कोई जॉब करते हैं तो आपको टीम लीडर भी बनाया जा सकता है। आपकी इंक्रीमेंट लग सकती है या फिर प्रमोशन भी हो सकता है। आपका कारोबार दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करेगा। अगर आप जॉब करते हैं तो समय बहुत ही बेहतरीन आने वाला है। मन चाहे जॉब मिल सकती है, मन चाहे पैसे मिल सकते हैं, सैलरी मिल सकती है। समझ में आपका मन, समाज में जो है आपका मान सम्मान तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, यश और कीर्ति भी बढ़ेगी। आपके जो मित्र हैं आपका पूरा पूरा साथ भी देने वाले हैं। लक्ष्मी योग के कारण अब आपको बहुत ही ज्यादा जबरदस्त कमाई करने के मौके उपलब्ध होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, इस महान संयोग के कारण अब आपकी जो किस्मत है वो पलटने वाली है, खुलने वाली है। अगर आपके काम रुके हुए थे, बन नहीं रहे थे काफी देर से, वो भी काम बनते चले जाएंगे। अगर आपका पैसा कहीं डूबा हुआ था, कोई दे नहीं रहा था, वो भी पैसा अब आपको जो है बड़ी ही आसानी से और थोड़ी सी प्रयास से मिल सकता है। आपके पास पैसे आने वाले हैं, इसका भरपूर मात्रा में उचित संयोग, उचित उपयोग कीजिएगा। आपके जीवन में खुशियों की बहार आने वाली है। ये जो भी कुछ हो रहा है ग्रहण की बात होगा और साथ ही में महालक्ष्मी की कृपा से ये सारा कुछ आप पर लगातार बना रहेगा। अगर आप इसके साथ साथ महालक्ष्मी के मंत्रों का जाप करते हैं या फिर अपने संत सदगुरु द्वारा दिए हुए जो है मंत्र हैं उनका जाप करते हैं तो इससे जो है और भी विशेषकर लाभ होगा। साथ ही में आप जो है महालक्ष्मी के व्रत की कथा भी पढ़ सकते हैं या फिर आप महालक्ष्मी चालीसा का पाठ भी पढ़ सकते हैं। इसी के साथ ही महालक्ष्मी का आशीर्वाद आप सब पर बना रहेगा, खुशियां आपको मिलती रहेंगी, सारे के सारे कष्ट है वो भी दूर होंगे। जिनके पुराने शारीरिक कष्ट चल रहे थे उनसे निजात मिल पाएगी और साथ ही में घर में जो है काफी हद तक सामंजस्य आप दोनों पार्टनर्स का भी बना रहेगा, यानी कि लव लाइफ के लिए भी ये जो समय रहेगा वो बहुत ही बढ़िया और उम्दा रहेगा। अगर कोई दिक्कत चल रही थी आप दोनों में, वो भी जल्दी ही सुलझ सकती है और आप दोनों में प्यार फिर से बरकरार दिख सकता है।
साथ में लेडीज लोगों को बहुत ही फायदा होगा, घर के कामों में मन पूरा का पूरा लगेगा। हो सकता है कि इन इसके बाद, ग्रहण के बाद जो है कई लोगों को लैंड मिल जाए, प्लेस मिल जाए, अगर आप ढूंढ रहे थे तो वो मिल सकती है, आप चीज़ें खरीद सकते हैं, बड़ी ही आसानी से सब कुछ आपका हो सकता है। अगर आप लोन पास करवाना चाहते थे तो वो भी हो सकता है। कुल मिलाकर देखा जाए तो इस महालक्ष्मी के योग से ग्रहण के बाद जो है सारे के सारे काम जो है बहुत ही बढ़िया तरीके से होने वाले हैं। तो आप अब निश्चिंत हो जाइए, सब कुछ अब आपके पक्ष में ही रहेगा। सारी की सारी खुशियां आपके घर में आएंगी और आपके घर में खुशहाली, समृद्धि, सुख वगैरह सब कुछ बढ़ता जो है वो आपको नजर आने वाला है। तो अब चिंता करने की कोई बात नहीं है।
आज हम आपको बताएंगे बहुत ही आसान और सरल उपाय जिसे करने से आप अपने जीवन में परेशानियों को कम कर सकते हैं। इसी के साथ ही किसी भी चीज की इच्छा है तो वो भी पूरी हो सकती है। जीवन में परेशानियों को कम करने के लिए और मनोकामना पूर्ण करने के लिए ये उपाय बहुत ही अचूक है। लेकिन इस उपाय को करने से पहले हम आपको ये बता दें कि पहले आप इस उपाय को ध्यानपूर्वक समझें और उसी प्रकार से करें जैसा कि हम आपको बताएंगे। ये उपाय दोस्तों आपको शाम के समय में करना है। अगर आप कुछ समय निकालकर शांति से ये उपाय करेंगे तो ये उपाय आपके लिए बहुत ही अचूक और कारगर साबित होगा। किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम हो या अपनी कोई मनोकामना आप पूरी करवाना चाहते हो तो आप इस उपाय को करके पूरी कर सकते हो। वैसे तो दोस्तों परेशान तो हर इंसान होता है, चाहे कोई भी हो, पर ज्यादा लंबे समय तक किसी प्रॉब्लम का चलना असहनीय हो जाता है और उस इंसान की सभी उम्मीदें टूट जाती हैं और उस इंसान के कुछ भी अच्छा नहीं लगता। उसके सामने अगर कोई अच्छी बात भी हो रही हो तो भी वह मुंह फेर लेता है, क्योंकि वो किसी परेशानी या किसी दुख से घिरा हुआ होता है। ज्यादा दुख एक साथ आने से इंसान का हौसला भी टूट जाता है और आपका मन भी अशांत रहने लगता है, आपकी कामयाबी के रास्ते रुक जाते हैं। इसलिए दोस्तों आज मैं आपको सटीक उपाय बताऊंगी जो कि 80% तक कारगर सिद्ध होगा। उपाय बताने से पहले मैं आपको एक जरूरी बात बता दूं कि ये उपाय तभी सफल होगा जब आप इस उपाय का प्रयोग किसी अच्छे काम के लिए करेंगे। अगर आप इस उपाय का प्रयोग गलत तरीके से या गलत ढंग से करने की कोशिश भी करेंगे तो आपको इसका पूरा लाभ नहीं मिल पाएगा। तो चलिए बात करते हैं उस उपाय की दोस्तों, आपको एक सफेद कागज लेना है और उस सफेद कागज पर आपको अपनी परेशानी लिख देनी है या कोई मनोकामना है उस पर लिख देना है। किसी भी तरह की आपके मन में कोई भी इच्छा हो उसे आप उस पेपर पर लिख दें। इसके बाद थोड़ी सी गुग्गल और लोबान लेकर आए, फिर उस गुग्गल लोबान दोनों चीजों को किसी लोहे के ऊपर रखकर जलाएंगे तो ये उसी प्रकार जलेगा जैसे धूप बत्ती जलती है। उसी धूप के साथ आपको वो कागज जिसमें अपने आपने अपनी परेशानी या फिर अपनी मनोकामना लिखी है उसको जला दें। याद रहे ये बात कि इस उपाय को आपको अपने घर के अंदर ही करना है और जब भी आप ये उपाय करें तो आपको अपने भगवान का स्वरूप सामने रखकर ही ऐसा करना है। ये फोटो भगवान विष्णु और महालक्ष्मी की होनी चाहिए। जब आप ये धूप जला देंगे उसके बाद आपको अपनी दोनों आंखें बंद करके जो भी आपने कागज में लिखा है उसे अपने मन में दोहरा देना है। याद रखिए, आपने जो भी उस खाली कागज में लिखा है उसको आपको 108 बार दोहराना है। ये उपाय आप शाम के समय में करें तो आपको ज्यादा फायदा होगा। ये उपाय करने के बाद 15 दिन के बाद आपको इसका फल धीरे-धीरे देखने को मिलेगा। आपके जीवन में सुख समृद्धि आकर्षित होने लगेगी। आपको जो पैसों से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही थी वो भी धीरे-धीरे सुलझने लगेगी और आपकी इच्छा भी पूरी होगी। आपकी परेशानी और दुख दर्द सब दूर होंगे। लेकिन आपको उपाय उसी प्रकार से करना है जैसा कि हमने आपको बताया है। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलेगा। धन्यवाद।